नमस्कार दोस्तों, Vidya Vision Institute में आपका स्वागत है। मेरा नाम है हिमांशु और इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे Exercise 5.3 का क्वेश्चन नंबर 3। दोस्तों लास्ट वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर 3 के पार्ट 1 से लेके पार्ट 5 तक हमने सॉल्व किया था। इस वीडियो में हम पार्ट 6 से लेके पार्ट 10 तक सॉल्व करेंगे। तो चलिए जल्दी से इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब देखिए इस क्वेश्चन का पार्ट 6 है। Given A is equal to 2, D is equal to 8, Sn is equal to 90, find N and AN. अब देखिए इस क्वेश्चन में हमें पहला टर्म दिया गया है, कॉमन डिफरेंस दिया गया है और n terms का हमें सम दिया गया है और हमें उस n की वैल्यू निकालनी है और nth term को हमें निकालना है। तो चलिए जल्दी से इसको सॉल्व कर लेते हैं। दोस्तों ये क्वेश्चन थोड़ा सा लंबा है लेकिन बहुत ईजी है, बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। अब देखिए जैसा कि हम जानते हैं that S N is equal to N by two, two A plus N minus one into D. अब यहाँ पे हमने ए प्लस ए एन का फॉर्मूला इसलिए नहीं लिया क्योंकि हमारे पास ए एन की वैल्यू नहीं थी, हमको ए एन की वैल्यू निकालनी है। चूंकि हमारे पास ए की वैल्यू है और डी की वैल्यू है तो हम एस एन में ये वाला फार्मूला लेंगे, S N is equal to N by two, two A plus N minus one into D. अब इस फार्मूला में आप वैल्यूज रख दीजिए। एन की वैल्यू हमें नहीं पता, एन की वैल्यू हमें पता लगानी है, ए की वैल्यू है 2 और डी की वैल्यू है 8। अब यहाँ पर देखिए ये हो जाएगा एन बाई टू, अब यहाँ पर हो जाएगा 4 और यहाँ पर देखिए n minus one into eight, तो ये हो जाएगा एट एन माइनस एट। अब यहाँ पर देखिए प्लस फोर माइनस एट हो जाएगा माइनस फोर, तो ये हो जाएगा एट एन माइनस फोर। अब ब्रैकेट के अंदर जो टर्म है उसे देखिए, यहाँ पर है eight n minus four, eight n minus four में हम टू कॉमन ले सकते हैं, अंदर आ जाएगा फोर एन माइनस टू और फोर एन माइनस टू और यहां पर है एन बाई टू, तो ये टू और टू आपस में कट जाएगा, बचेगा सिर्फ ninety is equal to N bracket में फोर एन माइनस टू। तो समझ में आ गया ये यहां पर फोर एन माइनस टू कैसे आया। चलिए अब इसको और सिंप्लीफाई कर लें। यहां पर देखिए n into four n is equal to four n square, n into minus two is equal to minus two n. अब यहां पर हमको एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन यहां पर देखिए मिलेगी और उस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हम सॉल्व कर लें तो हमें n की वैल्यू मिलेगी। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो जाएगा 45 is equal to two n square minus n. अब देखिए यहां पर ये कैसे आया, यहां पर हमने 2 को राइट हैंड साइड में कॉमन लिया और लेफ्ट हैंड साइड से हमने उसे कट कर लिया। यहां पर अगर हम 2 को कॉमन ले लें तो आएगा two n square minus n और 2 यहां पर लेफ्ट हैंड साइड में कट जाएगा, आएगा 45। अब इसको और सिंप्लीफाई कर लेते हैं।
तो यहाँ पर देखिए ये आएगा two n square minus n minus forty five is equal to zero. अब देखिए यहाँ पर हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गई और क्वाड्रेटिक इक्वेशन के चैप्टर में हम पढ़ चुके हैं। क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने के तीन मेथड होते हैं, एक होता है फैक्टराइजेशन मेथड, एक होता है कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड और एक होता है क्वाड्रेटिक फार्मूला। तो किसी भी मेथड का उपयोग करके आप इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को आप सॉल्व कर सकते हैं। हम यहाँ पर इस इक्वेशन को फैक्टराइजेशन मेथड से सॉल्व करेंगे। तो फैक्टराइजेशन मेथड से अगर हम सॉल्व करें इस इक्वेशन को a n square plus b n plus c is equal to zero से अगर हम कंपेयर करें तो b की वैल्यू आएगी माइनस वन और a इंटू सी की वैल्यू आएगी minus ninety, minus forty five into two is equal to minus ninety. तो यहां पर हमें b को ऐसे स्प्लिट करना होगा कि उसको सम करें तो माइनस वन आए और उसको मल्टीप्लाई करें तो माइनस नाइन्टी आए। तो वो स्प्लिट होगा minus one is equal to minus ten plus nine. अब इसको सम करेंगे तो माइनस वन आएगा और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस नाइन्टी आएगा। तो यहां पर इसको हम स्प्लिट कर लेते हैं तो ये हो जाएगा two n square minus ten n plus nine n minus forty five is equal to zero. अब देखिए यहां पर टू एन यहां पर कॉमन हो जाएगा, अंदर आएगा एन माइनस फाइव और यहां पर नाइन कॉमन हो जाएगा, ब्रैकेट में आएगा एन माइनस फाइव। अब एन माइनस फाइव हम कॉमन ले लेंगे, अंदर ब्रैकेट में आएगा टू एन प्लस नाइन। अब देखिए यहां पर n minus five into two n plus nine is equal to zero, therefore either n minus five is equal to zero और two n plus nine is equal to zero, that means either n is equal to five और n is equal to minus nine by two. अब देखिए n है क्या, n जो है वो नंबर ऑफ टर्म है और नंबर ऑफ टर्म्स जो होंगे वो एक नेचुरल नंबर होगा, एक काउंटिंग नंबर होगा। तो n की वैल्यू माइनस एन बाई टू तो नहीं हो सकती, therefore n is equal to five. तो यहां पर n की वैल्यू आएगी फाइव। अब देखिए हमारे पास n की वैल्यू आ गई, यहां पे देखिए आधा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब हम बहुत ही आसानी से a n की वैल्यू निकाल सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम a n की वैल्यू निकाल लेते हैं। Now a n is equal to a plus n minus one into d. तो यहां पर n की वैल्यू है फाइव, तो a five is equal to a, a is equal to two, plus five minus one into d, d is equal to eight. अब इसको सॉल्व कर लीजिए, इसकी वैल्यू आएगी thirty four and that is our answer. तो देखा दोस्तों कितना इजी क्वेश्चन था, थोड़ा सा लंबा था लेकिन बहुत ही इजी क्वेश्चन था। चलिए अब इसका सेवेंथ पार्ट सॉल्व कर लेते हैं। सेवेंथ पार्ट है, यहां पर देखिए दिया गया है a is equal to eight, A N is equal to sixty two, S N is equal to two hundred and ten, find n and d। तो चलिए जल्दी से इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो दोस्तों यहां पर भी हम फार्मूला का यूज करेंगे, that is S N is equal to N by two A plus A N, क्योंकि यहां पर देखिए हमारे पास ए एन की वैल्यू दी गई है तो हम इस फार्मूला का यूज करेंगे। तो यहां पर हम एस एन की वैल्यू रख देंगे, S N is equal to two hundred and ten is equal to N by two, A is equal to and A N is equal to yes. तो अब इसको सॉल्व कर लीजिए। अब इसको और सिंप्लीफाई करेंगे, ये देखिए आपस में कट जाएगा, यहां पे आएगा थ्री, तो n is equal to हो जाएगा सिक्स। n की वैल्यू हमारे पास आ गई। अब हम d की वैल्यू निकाल लेते हैं। Now A N is equal to A plus N minus one into D, तो A N is equal to sixty two, A is equal to eight and N, N is equal to six and D, D की वैल्यू हमें निकालनी है। इसको सॉल्व करेंगे, एट लेफ्ट हैंड साइड में जाएगा, हो जाएगा minus eight, sixty two minus eight is equal to fifty four is equal to five D, therefore D is equal to fifty four by five and that is our answer. चलिए अब जल्दी से इसका एट्थ पार्ट सॉल्व कर लेते हैं। अब एट्थ पार्ट है, यहाँ पे देखिए दिया गया है given that A N is equal to four, D is equal to two, S N is equal to minus fourteen, find N and A. अब यहां पर हम फार्मूला का यूज करेंगे, वो है A N is equal to A plus N minus one into D, क्योंकि देखिए हमारे पास ए एन की वैल्यू है, डी की वैल्यू है, हमें ए निकालना है और एन निकालना है। तो यहां पर इस फार्मूला का हम यूज करेंगे। तो यहाँ पर A N is equal to four, A की वैल्यू हमें पता नहीं है, एन की वैल्यू भी हमें पता नहीं है और डी की वैल्यू है टू। तो ये हो जाएगा four is equal to A plus two N minus two. अब इसको और सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो जाएगा six, minus two left hand side में जाएगा, हो जाएगा plus two, four plus two is equal to six, six is equal to A plus two N, therefore A is equal to six minus two N. अब ये हमारे पास एक इक्वेशन आ गई। अब इस इक्वेशन का हम आगे यूज करेंगे। Now sum of n terms of AP is equal to n by two a plus a n. अब यहाँ पर n की वैल्यू हमें पता नहीं है, एस एन की वैल्यू हमें पता है, a की वैल्यू हम रखेंगे यहाँ पर इक्वेशन वन से और ए एन की वैल्यू भी हमको पता है। तो इन सब वैल्यूज को अगर हम रखेंगे तो हमें n की वैल्यू मिल जाएगी। Now S n is equal to minus fourteen, n की वैल्यू हमें पता करनी है, a is equal to six minus two n and a n is equal to four. तो ये हो जाएगा टेन माइनस टू एन, तो यहाँ पे हो जाएगा minus fourteen is equal to n five minus n. अब इसको और सिंप्लीफाई करेंगे, ये हो जाएगा minus fourteen is equal to five n minus n square. यहाँ पर भी देखिए हमको एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिल गई, इसको भी हम उसी तरीके से सॉल्व करेंगे। ये इक्वेशन हो जाएगी n square minus five n minus fourteen is equal to zero. अब इस इक्वेशन में b is equal to minus five, a into c is equal to minus fourteen. तो अब यहाँ पर हम माइनस फाइव को ऐसे स्प्लिट करें कि उसको ऐड करें तो माइनस फाइव आए और मल्टीप्लाई करें तो माइनस फोर्टीन आए। तो वो टर्म्स होंगे minus five is equal to minus seven plus two. तो यहाँ पर देखिए minus seven plus two is equal to minus five, minus seven into plus two is equal to minus fourteen. अब इसको स्प्लिट कर लेंगे, यहाँ पर n कॉमन लेंगे, आएगा ब्रैकेट में n माइनस सेवन, यहाँ पे टू कॉमन लेंगे, ब्रैकेट में आएगा n माइनस सेवन। अब n माइनस सेवन कॉमन ले लेंगे, ब्रैकेट में आएगा n plus two, therefore n is equal to seven और n is equal to minus two. अब यहाँ पर देखिए n जो है वो नंबर ऑफ टर्म्स है और नंबर ऑफ टर्म्स निगेटिव नहीं हो सकते, तो n माइनस टू वैल्यू नहीं हो सकती, तो n की वैल्यू केवल एक ही होगी, that is seven. So n is equal to seven. Now in equation one, अब इक्वेशन वन में हम n की वैल्यू रख देते हैं, ये है इक्वेशन वन। अब यहां पर n की अगर हम वैल्यू रख दें तो इसकी वैल्यू आ जाएगी, a की वैल्यू आ जाएगी minus eight, and that is our answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अब इसका नाइन्थ पार्ट सॉल्व कर लेते हैं, बहुत ही आसान है। अब नाइन्थ पार्ट में ये दिया गया है given that a is equal to three, n is equal to eight, S n is equal to one ninety two, find d. ये तो बहुत ही आसान है। अब यहाँ पर हम फार्मूला का यूज करेंगे, S n is equal to n by two, two a plus n minus one into d. अब यहाँ पर देखिए हमारे पास a की वैल्यू है, n की वैल्यू है, एस एन की वैल्यू है, केवल d की वैल्यू यहाँ पर नहीं है, तो इन सब वैल्यूज को आप रख दीजिए। S n is equal to one ninety two, n is equal to eight, a is equal to three, n is equal to eight. अब यहाँ पर ये आपस में कट जाएगा, यहाँ पे आएगा फोर, ये भी आपस में कट जाएगा, ये आएगा 48, therefore 48 is equal to 6 plus 7d। इसको और सॉल्व करेंगे तो d की वैल्यू आएगी 6। ठीक है, and that is our answer. चलिए अब इसका लास्ट पार्ट सॉल्व कर लेते हैं, टेंथ पार्ट। और टेंथ पार्ट है given that L is equal to 28, S is equal to 144 and there are total 9 terms, find A. अब यहां पर देखिए nth term, last term दिया गया है, that is 28 and there are 9 terms, that means L is equal to A9, A9 is equal to 28. चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं, इसमें कुछ है नहीं। जैसा कि हम जानते हैं that Sn is equal to n by 2 A plus L. अब यहां पर L is equal to last term भी कह सकते हैं और nth term भी कह सकते हैं, बात वही है। Sn is equal to 144, n की वैल्यू है 9 और a की वैल्यू हमें पता करनी है, लास्ट टर्म है 28। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, यहाँ पे आएगा 16 into 2 is equal to a plus 28, therefore a is equal to 32 minus 28 and that is equal to 4, and that is our answer, and hence our question is solved.